सो हेलो गाइज वेलकम और वेलकम बैक तो अंदर नियू वीडियो इन इस वीडियो वी सी इंस्टाफ्लो नियू अपडेट वर्जन 18 सो लेट्स स्टार्ट इंस्टाफ्लो के उपर इस वीडियो में हम पूरा टुटरियल देखलेंगे इसके अंदर क्या-क्या न्यू पेचर आड़ हुए और पूराने फेचर, सारा टुटरियल इस वीडियो में हम देखलेंगे इसके अंदर जो जो न्यू फीडियर एड़् हुए, सारे फीचर को जो हम डेटेल में देखने वाले बस आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्कीप नहीं करने हैं और पूरा वीडियो देखना है तब आपको ये सारी जीज़े जो समझ में आए पर आपको आपको सेटिंग का आइकॉन दिकाए देर आए गवा उसके पर आपको सिंपली टैप कर लेना है इसके अंदर जो आपको और लिजो कीया आपको आपको शुच्र देखने को मिलता है डेव सेटिंग सिंपली इस वह अप्शन को पर आपको सिंपली टैप कर लेना है इसके अपर टैप करने के बाद आपके सामने कुछ एसका को एंटर फेस आने वाला है इस रिष्टमी पर आपको कर लेना है रिस कोई छया प्रक्षिज्य करने के जोड़ेत नहीं के बस आपको पॉज़ काई तरफ बार-बार फेल्वा सारेते तरफाल directions की इस याप उपर इसे रख च्टने वालेbas जैसे ही इजिल को आप श्टूरी पे अड़ करोगे आपको जो इसके अंदर जो सारी चीज़े देखने को मिल जाएगी जैसे के आईफोन में देखने को मिल जाती है और चाहिए तो इसका बैक्रॉण्ड बे आप यासे आप चेंज कर सकते हो बस मैंने प्राइड के वी कॉन्फी फाइल को इसके पर आपको अपलाइक कर देना है उसके बाद आपके सारे फीचर इनैबल हो जाएंगे इसका अंदर जो आपको लेरिंग टूल का आपशिन भी देखने को मिल जाता है जस्ट आपको कोई साभी एक बैक्राउंड चूज कर लेना है और उसके पर टाप करके सिंपल आपको इसे कुछ इस तरग से नीचे खिच लेना है उसके बाद जो आपको लेरिंग टूल का आपशिन देखने को मिल जाता है जिसका भी आप याप याप यूद्ज कर पाओगे उसके साथ ही यह जो इनाए इंटरफिस आपको याप पर देखने को मिल जाता है यह भी बहुत ज़्यादा कूल लग रहा है इसके बाद बात करते है आयोस इमोजिस की इसके अंदर जाए 70.4 इमोजिस 100% वर्ग करने वाले जो कि आप याप याप देख सकते हैं सारे जो न्यूजिस आप 100% वर्ग कर रहे है तो आपके साथ भी यह वर्ग करने वाले सिम्बली आपको नीचे जोड़े डाउनलोड को ओप्चिन दिखाई देगा इसके उपर आपको टैप कर लेना है और इसे डाउनलोड कर लेना है करिब करिब 100mb के आसपास ही है तो 2-3 मिनट में यह डाउनलोड हो जाएगा यही प्रोसेस फॉलो करना है आपको config file के लिए और config file को भी download कर लेना है ये भी बहुत ज़्यादा important होने वाल है डाउनलोड complete होने के बाद simply जो ज़्यादा फॉल्डर को आप उपन कर लेना है और डाउनलोड आले फॉल्डर में जाना है यहाप आपको दोनों फाइल देखने को मिल जाएगी simply आपको config file को जो एक्स्टर्ट कर लेना है config file extract होने के बाद simply instaflow apk पर आपको tap कर लेना है और simply इसे install पे लगा देना है install करने ते टाइम बहुत लोगं को यहसा problem आ रहा है unsap app block यहसा आने के बाद simply mode detail पर आपको tap कर लेना है और नीचे जो option आएगा install आने वे तो install आने वे कर लेना है उसके बाद instaflow को आप अच्छे से enjoy कर पाऊगे जैसे instaflow के settings में आते आपको बहुत सारे यह option देखने को मिल जाते simply stories setting पे आपको tap कर लेना है story settings में आने के बाद आपको जो यह facebook style stories को आन कर लेना है जिससे कि थोड़ा new app को देखने को मिल जाता है उसके बाद customize story font के उपर आके simply joys के उपर आपको tap कर लेना है और यहापे आपको देखने को मिलेगा iOS 17.4 simply इसको आपको tap कर लेना है उसके बाद यह download होना start हो जाएगा उसके बाद third number वाले font के अंदर आप सारे joy new images work कर पाऊगे जो क्योंगे 17.4 emoji सारे जो new emoji आपके 100% work करने वाले उसके बाद new style में भी आप mention back देपाऊगे और facebook like stories भी आपे देख सकते हैं आपे जो इसके आइकोन है जो facebook के तरह हो चुके अब बात कर लते हैं कुछ privacy settings की इसके लिए आगे आपको अपन कर लेना है settings और settings में आपको option मिलता है privacy का इसके अंदर जो बहुत सारे option आपको देखने को मिल जाएंगे जैसे कि किसी की भी story आप जो animously देख पाऊगे और head typing जैसे बहुत सारे feature यहापे देखने को मिल जाते अगर आप पर आपको चाहिए तो आप इसे use भी कर सकते हूँ सबसे नीचा आपको option में लिगा change chart background simply इसे जो enable कर लेना है और select photo कर लेना यहापे simply जो आपको कोई सबी एक photo select कर लेना है जिसके बाद जो आपके chart के background में यह photo आ जाएगा तो यह सारे feature चाहिए तो इसकी link जो आपको मिल जाएगी description में जाओ और इसे install कर लो और कोई भी problem ना है तो मुझे instagram पे dm कर लेना do subscribe for more